हेलो गाइस, वेलकम बैक। एक बार फिर से मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरा नाम सुमित है। तो आज की हमारी प्रैक्टिस सेट पांचवा आ चुका है, फिफ्थ। आई होप आपने पिछले चार जो सेशन हमने लिए हैं, इसमें हमने टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हम एक सीक्वेंस लेके चले हैं इस बार नब्बे पार का जो हमने टारगेट रखा है, वो आपने चारों की चार वीडियोस देखी होगी। उसके बाद आप पांचवी वीडियोस में आए होंगे। तो पेपर वाली हम बिल्कुल प्रैक्टिस करते हैं, सबको पता है जिन्होंने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी हैं। तो मेरा नाम सुमित है। तो आज की हम प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं, एमसीक्यू वाली प्रैक्टिस हमारी। बढ़ते हैं हमारे आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है उसकी ओर। तुम्हारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है which is the longest lake in India. Bharat की सबसे लंबी झील कौन सी है? आपको देखो भारत की सबसे लंबी झील बतानी है कौन सी है। तो इसका जो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर डी आपका रहेगा, बेम्बेनाड लेक है। कहाँ पे है? एक अनदर क्वेश्चन हमारा ये बनता है, कहाँ पे ये लेक पाई जाती है? तो आपकी ये केरला में पाई जाती है। केरला में ये आपकी लेक है। केरला में कहाँ पे है? कयाल में ये पाई जाएगी। और सबसे ये लंबी भारत की झील है। कितने किलोमीटर? किलोमीटर भी एग्जामिनर पूछ सकता है। 96 किलोमीटर तक की ये लंबी झील है। बेमनौर झील है ये आपकी केरला में, केरला के कन्याल में ये लगभग 96 किलोमीटर तक की भारत की सबसे लंबी झील है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमारा question number second, where in India only active volcano Barren Island located. Bharat का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरिन द्वीप कहाँ स्थित है? तो देखो क्वेश्चन से आपको एक और क्वेश्चन क्लियर हो रहा होगा कि ओनली एक्टिव वोल्केनो। देखो तो हमारे भारत में अकेला एक ही वोल्केनो है जो एक्टिव है। वोल्केनो आपको भारत में काफी सारे देखने को मिलेंगे, पर जो सक्रिय है, जो अक्सर फटता रहता है यानी एक्टिव है, वो एकमात्र एक ही है हमारे पूरे भारत में। तो वो कहाँ पे लोकेटेड है वो आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा अंडमान एंड निकोबार, यानी आपकी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। Option number A Andaman Nicobar में आपका एकमात्र पूरे भारत का एक्टिव वोल्केनो पाया जाता है, इसलिए ये क्वेश्चन आपका काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। लगभग टू स्टार आप मान के चलिए इस क्वेश्चन के लिए। जैसे मैं हर वीडियोस में आपके लिए स्टार के सिस्टम से जो हमारे काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं बताता हूं आपको, उस हिसाब से आप दो स्टार का इस क्वेश्चन को आप मान के चलिए। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, उससे पहले मैं आपको बता दूं, जन्माष्टमी का कोर्स हमारा जल्दी से ये एंड होने वाला है। एंड होने से पहले पहले जल्दी से इस कोर्स का फायदा उठाइए। लगभग 40% तक का ऑफ आपको सभी कोर्सेज में देखने को मिल रहा है, चाहे वो फिर आपका HPTET आर्ट्स की प्रिपरेशन के रिगार्डिंग हो, MEDICAL हो, NON MEDICAL हो, एलटी हो या जेवीटी हो। साथ में कमीशन के कोर्सेज में भी आपको ऑफ मिलेगा। कौन कौन से आर्ट्स के हो गए आपके, MEDICAL के हो गए, NON MEDICAL हो गया आपका, एलटी का कमीशन हो गया, जेवीटी का हो गया, पुलिस का हो गया, PATWARI का हो गया और अनदर कई सारे। तो जल्दी से इनरोल होने के लिए व्हाट्सएप नंबर आपको नीचे शो हो रहा है 751046 600 में व्हाट्सएप में अपनी इंक्वायरी लीजिए, आप किस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, और उसमें आप 40% तक का ऑफ लेके आप जल्दी से इस कोर्स को अपने अकॉर्डिंग ज्वाइन करिए इस ऑफर के खत्म होने से पहले पहले। तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमारा question number third, the colour of the star is indicate. तारों का रंग किसका सूचक है? जो हमें तारे रंग के तारे दिखते हैं हमें, वो किसके कारण दिखते हैं जो हमें रंग दिखता है? तो देखिए, अगर आपके दिमाग में ये एक इमेज चली हुई है कि आपके तारे ना व्हाइट कलर के होते हैं, यानी सफेद रंग के होते हैं, तो तारे हमारे कभी सफेद रंग के होते नहीं है। वो एटमॉस्फेयर से जब हमारी लाइट पास आउट होती है, हमारी जो फाइव लेयर्स हैं हमारी, आ, इसे हम बड़ी अच्छे से डिटेल में हम अपनी क्लास में डिस्कस करेंगे कौन कौन सी हमारी फाइव लेयर्स है। अभी के लिए आप इतना समझिए आपकी फाइव लेयर्स है, जब उसमें से लाइट ट्रेवल करके आती है ना, तब वो हमें व्हाइट कलर की दिखती है। बट रियलिटी में जो आपके जो स्टार्स होंगे ना, वो आपके ब्लू, ऑरेंज और रेड कलर के होते हैं। ब्लू, ऑरेंज और रेड कलर, इन तीनों में आपके रंग में पाए जाते हैं। और ये किसके कारण पाए जाते हैं? देखिए क्वेश्चन यही पूछा है आपको कि सूचक बताना है कि किसके कारण पाए जाते हैं आपके ये तीन तीन रंग, तो टेम्परेचर के कारण। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ही कलर डिसाइड होता है हमारा कि कौन कौन से कलर का आपको तारा दिखने वाला है। देखिए अगर कोई नया तारा है, न्यू स्टार है, तो आपको वो ब्लू कलर का दिखेगा, ठीक है। अगर वो मिच्योर हो चुका है, यानी वो मिड एज में है आपका, तब वो आपको ऑरेंज का दिखने वाला है। अगर वो आपका मिच्योर हो चुका है तब वो आपको ऑरेंज का दिखेगा, ऑरेंज का दिखेगा। और अगर वो मरने वाला है ना, ओल्ड हो गया है वो, ओल्ड मरने वाला है, तब वो आपको रेड कलर का दिखेगा। तो ये किसके कारण है? ये टेम्परेचर के कारण आपको तारे इन तीन रंग में पाए जाते हैं, देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा, जो Zojila pass connected which two places. आपका जोजिला दर्रा है वो किन दो स्थानों को जोड़ने का जो कार्य है वो करता है। आपको बताना है किन दो स्थानों को वो जोड़ता है। तो देखिए आपका जो ये पास जोड़ता है वो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, फ्रॉम ले टू श्रीनगर। आपका लेह से आपका श्रीनगर को ये जोड़ने का काम करता है। और ये कहाँ पे है? तो आपका ये जम्मू में, आपको जम्मू कश्मीर में आपको ये देखने को मिलेगा, लेह टू लद्दाख को जो जोड़ता है जोजिला दर्रा आपका। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा, which river in India cross the Tropic of Cancer twice. Bharat में कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? यानी आपकी जो कर्क रेखा भारत से होके जाती है, ये सपोज करिए आपका भारत है, बनाने की कोशिश करूंगा मैं हल्की सी आपकी भारत को, ये आपका भारत है, ठीक है, इतना ही हम बनाएंगे जितनी हमें जरूरत है, पर लीजिए पूरा ही कर देता हूं मैं आपको। ये इसको मान के चलिए आप भारत है, अभी अच्छे से यहाँ पे बन नहीं पाया, तो आपकी जो कर्क रेखा है ना वो यहाँ से मिड से होके जाती है। तो आपको ऐसी नदी बतानी है जो इस कर्क रेखा को दो बार काटती है, ट्वाइस बार काटती है, कुछ इस तरीके से ये दो बार क्रॉस हो जाती है। तो ऐसी कौन सी नदी है आपकी? तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा ये ऑप्शन नंबर सी रहेगा, माही रिवर एकमात्र भारत में एक ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काट के जाती है। अब माही को कैसे याद रखिएगा? महेंद्र सिंह धोनी को सब जानते हैं, जानते हैं। अब महेंद्र सिंह धोनी का जो निक नेम था वो माही था, सबको पता है। तो उसी माही के नेम से आप ये याद रखोगे, रखोगे रिमेम्बराइज रखोगे कि माही नाम की एक रिवर भी है जो हमारे भारत के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा को दो बार काटती है। अब इसी की रिगार्डिंग हम एक और क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं साथ साथ में कि अगर मैं वर्ल्ड की बात करूँ ना, वर्ल्ड में, पूरे दुनिया में जो हमारा इक्वेटर है यानी जीरो डिग्री में इक्वेटर जो रेखा है उसको कौन सी नदी काटती है? तो एकमात्र नदी है आपकी कॉन्गो रिवर जो दो बार काटती है हमारी इक्वेटर। जो इक्वेटर जैसे आपकी जीरो डिग्री आती है यहाँ पे कर्क रेखा आपकी आ जाती है, तो ये जो इक्वेटर है इसको अगर कोई दो बार काटती है तो वो कॉन्गो नदी है जो दो बार काटती है पूरी दुनिया में। क्लियर है इतना? अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, question number six, which is the coldest place in the solar system. सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है?
तो देखिए सीक्वेंस अगर आपको पता है, आपने मेरी क्लास में अच्छे से सीक्वेंस समझे हैं तो आपको पता होगा जो सबसे दूर जो ग्रह है ना, सबसे लेट और सबसे कम रोशनी उसी तक पहुंचेगी, तो जाहिर सी बात है सबसे ठंडा भी वही होगा हमारा। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो नेपच्यून रहेगा आपका। नेपच्यून ग्रह है जो सबसे ठंडा होगा और सबसे दूर भी लास्ट ग्रह ग्रह है ये हमारा, आठवें नंबर का ग्रह जो सबसे दूर है और सबसे ठंडा भी यही होगा। तो इसका right answer option number D रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवंथ हमारा। In which direction does the earth rotate on its axis? पृथ्वी अपने दूरी पर किस ओर घूमती है? तो ये दूरी यानी एक्सिस आपका क्या है? देखिए, एक मान लीजिए ग्राउंड है और बीच में आप खड़े हैं, आप एक ही जगह अपनी जहाँ पे खड़े हैं आप बार बार घूम रहे हैं एक ही जगह, आप ग्राउंड के चक्कर नहीं लगा रहे हैं, आप ग्राउंड में सेंटर में खड़े हैं और आप एक ही जगह पर गोल गोल घूम रहे हैं, जैसे हम बचपन में किया करते थे, ठीक है। तो उसको कहते हैं पृथ्वी उस एक्सिस में किस डायरेक्शन की तरफ घूमती है, आपको डायरेक्शन का नाम बताना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सेवन क्वेश्चन क्वेश्चन का option number C, west to east आपकी घूमती है। वेस्ट से स्टार्ट होती है, ईस्ट की तरफ घूमते हुए पूरी जाती है। ये हमारी डायरेक्शन है घूमने की अपने एक्सिस में, अपनी दूरी में जो घूमती है पृथ्वी, कौन सी, वेस्ट टू ईस्ट आपकी। और कितना समय लगता है इसे एक चक्कर लगाने में, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हमारा बन जाता है यहाँ पे। वेस्ट टू ईस्ट से घूमती है और लगभग ये तेईस घंटे छप्पन मिनट यानी फिफ्टी सिक्स मिनट्स और फोर सेकंड। अगर आपको एग्जैक्ट चलना है पूरा तो फोर सेकंड भी कर सकते हैं। फोर सेकंड अगर याद नहीं रहता तो आप लगभग ये मान के चलिए twenty three hours and fifty six minute का ये समय लेती है, पूरे चौबीस घंटे का नहीं लेती है, चार मिनट कम लेती है चौबीस घंटे में से। इतना इसे टाइम लगता है अपना पूरा एक दिन का चक्कर लगाने में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा question number eight, in which national park of India is Amravati reservoir located? Amravati जलाशय भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? तो अमरावती के बारे में आपको बताना है ये कहाँ पे स्थित है, कौन से जो रिजर्व है आपके उसमें अंडर ही आता है। तो एट्थ का जो आपका राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा, Indira Gandhi wild life sanctuary में आपका अमरावती पाया जाता है। कहाँ पे है ये आपका? तमिलनाडु में आपको ये देखने को मिलेगा हमारा Indira Gandhi wild life sanctuary जहाँ पे पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हमारा।
Which is the largest water flow system of the Deccan plateau? Deccan पठार का सबसे बड़ा जल प्रवाह सिस्टम कौन सा है? जो सबसे बड़ा जल प्रवाह यानी हमारा वाटर फ्लो सिस्टम है वो कौन सा है आपको बताना है। कहाँ का? डेक्कन प्लेटू का, यानी आपका डेक्कन के पठार का बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर बी रहेगा आपका, गो, आ, गोदावरी जो आपका है वो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। कितने किलोमीटर तक का है ये? One four six five, one thousand four hundred sixty five kilometre तक का ये वाटर फ्लो सिस्टम है आपका। तो ये कहाँ का लार्जेस्ट है? तो देखिए हमारे भारत के दो हिस्से हैं, एक नॉर्थ इंडिया है और एक साउथ इंडिया है। तो ये साउथ इंडिया का सबसे लंबा लॉन्गेस्ट है आपका, किसका? साउथ इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट वाटर फ्लो सिस्टम है गोदावरी आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा question number tenth, Darya Noor is the name of which of the following? तो दरियाए नूर निम्नलिखित में से किसका नाम है? तो ये दरियाए नूर जो है काफी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ से ही हमारा कोई कोहिनूर जो नाम सुना है ना आपने, कोहिनूर जो हीरा था वो यहाँ पे ही मिलता है हमें। तो ये कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर सी इसका ये रहेगा, diamond extracted from Gondwana mines of India. तो ये माइंस है आपकी जहाँ से कोहिनूर हीरा मिला था, तो जिसको हम नाम कहते हैं दरिया ए नूर। दरिया ए नूर आप नाम याद रखिएगा, दरिया ए नूर आपके किसके रिगार्डिंग है? कोहिनूर के रिगार्डिंग है। कोहिनूर क्या था आपका? हीरा था, बड़ा ही फेमस रहा है, जो इस टाइम प्रेजेंट टाइम में ब्रिटेन में था, हाँ, ब्रिटेन में है, जो ताज में लगा हुआ था हमारी एलिजाबेथ टू के, जिनकी हाल ही में पिछले साल बीते हुए में मृत्यु हो चुकी थी। तो ये कोहिनूर हीरा पाया गया था यहाँ से हमारा। तो जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं तो प्लीज प्रीवियस लेक्चर जाके देख लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट हमने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। तो कल हम जल्दी से एक नए सेशन के साथ मिलेंगे, सिक्स जो हमारा प्रैक्टिस सेट रहेगा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तो कोशिश करूँगा कि प्रीवियस क्वेश्चन जो हमारे रहे हैं वो भी हम डिस्कस करें वीडियोस में, वो भी मैं लेके आऊँ, और कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं हम इसके ऊपर भी डिस्कस करें। तो आज के लिए इतना काफी है, जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियोस में।